नमस्कार, कंपटीशन Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और इस फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स में मैं डील कर रहा हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन सब्जेक्ट में। आपको यह भी बता दूं, अपने एफटीआर के इस वीडियो में छत्तीसगढ़ के भूगोल से मैं लेके आया हूं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को, जो कि है खनिज टॉपिक से। लेकिन वीडियो में हम प्रश्नों को चालू करने से पहले आप सभी लोगों के लिए है एक विशेष सूचना। अगर CGPSC की प्रारंभिक परीक्षा 2020 के लिए अभी तक आपने छत्तीसगढ़ की समसामयिकी, राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी को कवर नहीं किया है, साथ ही आपने अभी तक छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण को भी नहीं छुआ है, तो ध्यान रखें आप सभी को इन सभी विषयों की कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी कराने के लिए छात्र हित में कंपटीशन Community लेकर आ रहा है कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम, और वह भी न्यूनतम शुल्क में। मैं आप सभी को बता दूं कि यह जो प्रोग्राम है आप सभी को 15 जनवरी 2021 के दिन अवेलेबल कर दिया जाएगा संपूर्ण रूप से। और आपको यह भी बता दूं कि 12 जनवरी 2021 से ही इसके प्रायर रजिस्ट्रेशंस चालू हो चुके हैं। आप यह भी जान लीजिए कि इस प्रोग्राम के अंतर्गत मैक्सिमम 25 घंटे खर्च करके बहुत बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं आप Chhattisgarh national international current affairs के साथ साथ छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण की भी। एक और बात, इन सभी चीजों का आपको PDF भी अवेलेबल कराया जाएगा। तो ना सिर्फ आपकी तैयारी वीडियोस के माध्यम से होगी बल्कि आपको PDF भी अवेलेबल कराया जाएगा। तो ये है हमारा कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम, जो कि कम समय में सटीक तैयारी के लिए आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो मैं आशा करता हूं कि इस प्रोग्राम का लाभ उठा के आप सभी जो हैं इस प्रारंभिक परीक्षा में बहुत बेहतरीन परफॉर्म करेंगे और आप सभी से मेरी मुलाकात मेंस के प्रोग्राम के लिए भी होगी। बहरहाल हम आ जाते हैं अपने इस वीडियो पे प्रश्नों पर। तो यह रहा हमारा पहला प्रश्न, वर्ष 2018-19 के लिए छत्तीसगढ़ के कुल राजस्व में खनिज राजस्व का हिस्सा कितना प्रतिशत था? तो मैं आपको बता दूं, वर्ष 2018-19 के लिए छत्तीसगढ़ के कुल राजस्व में खनिज राजस्व का हिस्सा था 27%। कितना हिस्सा था? 27%। अब ऑप्शंस पे आ जाएं। ऑप्शन डी में है 24%, ऑप्शन सी में है 25%, ऑप्शन बी में दिया है 26% और ऑप्शन ए में दिया है 27%। तो हमने क्या देखा? हमने देखा कुल राजस्व का कितना प्रतिशत है? तो 27% है। क्या है? तो खनिज राजस्व। यही प्रश्न में पूछा भी गया है कि खनिज राजस्व का हिस्सा कुल राजस्व में कितना है। हमने देखा 27% हिस्सा है खनिज राजस्व का कुल राजस्व में, और 27 चूंकि ऑप्शन ए में दिया है इसलिए ऑप्शन ए जो है आपके पहले प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। वर्ष 2018-19 के लिए खनिज राजस्व में अधिकतम योगदान किस खनिज का था? अब देखिए खनिज राजस्व में अगर खनिजों की योगदान की बात करें तो फर्स्ट रैंकिंग कोयला, कितने प्रतिशत का योगदान? तो 55.08। उसके बाद लौह अयस्क कितना प्रतिशत योगदान? 26.20। उसके बाद चूना पत्थर कितना प्रतिशत योगदान? 6.35। तो हमने क्या देखा, कोयला का योगदान है 55.08, लौह अयस्क का 26.20 और चूना पत्थर का योगदान है कितना? 6.35%। अब प्रश्न में क्या पूछा गया है? अधिकतम, अधिकतम किसका देखा है? कोयला का। तो अधिकतम हमने देखा किसका है? तो कोयले का। कितना प्रतिशत है? तो 55.08 प्रतिशत। अब देखिए कोयला कहाँ दिया है? तो कोयला दिया है ऑप्शन डी में, और इसीलिए यह जो ऑप्शन डी है यह होगा हमारे दूसरे प्रश्न का सही उत्तर। तो यह रहा हमारा दूसरा प्रश्न। अब हम आ जाते हैं अपने तीसरे प्रश्न पे। तीसरा प्रश्न है चिल्हाटी किससे संबंधित है? अब इस प्रश्न के लिए हम आ जाते हैं छत्तीसगढ़ के मैप पे। अब मैप पे यह एक जिला है जिसे आप देख पा रहे हैं, जिला है बिलासपुर। अब इस बिलासपुर में अगर मैं चूना पत्थर के खदानों की बात करूं तो है तेंदुआ, फिर है चिल्हाटी और मस्तूरी। तो बिलासपुर जिले में चूना पत्थर के खदान तेंदुआ, चिल्हाटी और मस्तूरी। आपको यह भी बता दूं कि छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा चूना पत्थर भंडारण है यही चिल्हाटी बिलासपुर जिले का। क्लियर? तो चिल्हाटी का संबंध किससे है? तो चिल्हाटी का संबंध असल में चूना पत्थर से है। यह चूना पत्थर का भंडारण है, कहां पर है? तो बिलासपुर जिले में। तो प्रश्न पर वापस आए तो चिल्हाटी हमने देखा है किससे संबंधित है? तो इसका संबंध है चूना पत्थर से। अब देखिए चूना पत्थर किस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन बी में दिया है, तो सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। और इसीलिए इस तीसरे प्रश्न का सही उत्तर जो है वह है ऑप्शन बी, चूना पत्थर। नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने चौथे प्रश्न पे। लौह अयस्क के भंडारण क्षेत्रों को अधिकतम से न्यूनतम के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ऑप्शंस में क्या है, तो बैलाडिला है, रावघाट है और है एकलामा। अब देखिए ये रहा छत्तीसगढ़ का मैप। अब जो भंडारण है उसको सबसे पहले एक बार मैप पे देखते हैं। तो एक दिया हुआ है क्या, तो बैलाडिला। अब यह जो बैलाडिला है यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा लौह अयस्क भंडारण है, किस जिले में है, तो दंतेवाड़ा जिले। दूसरे नंबर पर है इस कांकेर जिला का रावघाट। क्या नाम है, तो रावघाट नाम है। कौन से जिले में, तो कांकेर जिले में। स्थान कौन सा है, तो सेकंड। तीसरे स्थान पर है कबीरधाम जिले का एकलामा। क्या नाम है, एकलामा। रैंक क्या है, थर्ड। और चौथे स्थान पर है दल्ली राजरा। कहां पर है, बालोद जिले में। कौन सा स्थान है, चौथा। तो रैंकिंग देखिए, पहला बैलाडिला, कहां पर है बैलाडिला, दंतेवाड़ा। सेकंड क्या है, रावघाट, कहां पर है, कांकेर। थर्ड एकलामा, कहां है, कबीरधाम। दल्ली राजरा फोर्थ है, कहां पर है, तो बालोद जिले में। अब आ जाएं क्रम को व्यवस्थित करने के लिए। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, फर्स्ट रैंक पर है बैलाडिला, सेकंड रैंक पर क्या देखा, तो रावघाट है, और थर्ड रैंक पर क्या है, तो एकलामा है। मतलब ये ऑलरेडी क्रम से जमे हैं। तो बैलाडीला के सामने वन दिया है तो क्या मैं वन लिख सकता हूं बैलाडीला के स्थान पर? रावघाट के सामने दो दिया है तो क्या मैं दो लिख सकता हूं रावघाट के स्थान पर? और एकलामा के सामने तीन दिया है तो क्या मैं एकलामा की जगह तीन लिख सकता हूं? तो हाँ लिख सकता हूं। तो सही क्रम क्या हुआ? तो क्रम एक दो तीन। अब देखिए ऑप्शन सी में ही यह क्रम दिया हुआ है एक दो तीन, और इसीलिए यह जो ऑप्शन सी है यह होगा हमारे चौथे प्रश्न का सही उत्तर। पहले बैलाडीला, उसके बाद रावघाट और उसके बाद एकलामा। तो ये रहा हमारा चौथा प्रश्न। अब हम आ जाते हैं अपने पांचवें प्रश्न पर। पांचवा प्रश्न में पूछा गया है कि CMDC Chhattisgarh mineral development corporation limited की स्थापना कब हुई? तो मैं बता दूं आपको कि सीएमडीसी की स्थापना जो है वह हुई है जून वर्ष 2001 को। अब यह जो सीएमडीसी है इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ में पांच परियोजनाएं चल रही हैं। पहली है कोयला परियोजना, उसके बाद है लौह अयस्क परियोजना, तीसरी है बॉक्साइट परियोजना, चौथी है कैसेटराइट परियोजना और पांचवी है कोरंडम परियोजना। कौन कौन सी परियोजनाएं? कोयला, लौह अयस्क, बॉक्साइट, कैसेटराइट और कोरंडम परियोजनाएं। यह पांच परियोजनाएं वे हैं जो कि किसके अंतर्गत चल रही हैं? तो सीएमडीसी के अंतर्गत चल रही हैं। और सीएमडीसी की स्थापना कब हुई है? तो जून 2001 में। अब ऑप्शंस को देखिए तो क्या है, सितंबर 2001, अगस्त 2001, जुलाई 2001 और ऑप्शन ए में दिया है जून 2001। तो हमने क्या देखा, स्थापना हुई है कब? तो जून 2001 में, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है यह सही उत्तर है हमारे पांचवें प्रश्न का। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने छठवें प्रश्न पे। लिखा है सीएमडीसी के तहत कितनी परियोजनाएं शामिल है? हमने देखा पांच परियोजनाएं, कौन कौन सी? कोयला है, कोयले के बाद क्या है? तो है लौह अयस्क, उसके बाद हमने देखा बॉक्साइट है, उसके बाद है कोरंडम और है कैसेटराइट। अब देखिए पांच दिया है ऑप्शन सी में, इसलिए सही उत्तर इस छठवें प्रश्न का क्या होना चाहिए? तो होना चाहिए ऑप्शन सी, और इसीलिए ऑप्शन सी है इस छठवें प्रश्न का सही उत्तर। अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं अपने सातवें प्रश्न पर। इसमें क्या करना है? तो सही मिलान करना है। जहां एक ओर खनिज है कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर और बॉक्साइट, तो दूसरी ओर है उनके भंडारण क्षेत्र बोदई, दलदली, हसदेव, अरंड, राव घाट और चिल्हाटी। अब इस प्रश्न को हम सॉल्व कर लेते हैं मैप के माध्यम से। तो देखिए हम ऑलरेडी इस कांकेर जिले में देख चुके हैं रावघाट, और रावघाट का संबंध जो है मैंने किससे बताया था? तो बताया था लौह अयस्क से। इसके बाद इस कबीरधाम जिले में आपको ध्यान रखना है बोदई दल दली। बोदई दलदली जो है इसका संबंध है बॉक्साइट से। इसके बाद हम ऑलरेडी बिलासपुर में देख चुके हैं चिल्हाटी। अब चिल्हाटी का संबंध मैंने बताया था किससे है, तो चूना पत्थर से। और फाइनली इस कोरिया, सूरजपुर और कोरबा जिले में विस्तार है किसका, तो हसदेव अरंड का। और ये जो हसदेव अरंड है यह है भंडारण क्षेत्र किसका? तो कोयले का। क्लियर? तो बोदई दलदली बॉक्साइट, रावघाट जो है कहा? तो लॉयस, चिल्हाटी, चूना पत्थर, हसदेव अरण्य जो है इसका संबंध है किससे? तो कोयले से। अब प्रश्न पर वापस आइए, तो हमने क्या देखा? कोयले का संबंध हसदेव अरण्य से, लौह अयस्क का जो संबंध है वह किससे देखा है? तो रावघाट से। चूना पत्थर देखा है चिल्हाटी से, बॉक्साइट का देखा है बोदई दलदली से। तो पेयरिंग कर दो तो क्या हो जाएगा? A two, B three, C four और डी वन। क्या हो गया? A two, B three, C four और डी वन। अब ऑप्शंस को देखिए तो ऑप्शन ए में ही आपको मिल जाने वाला है A two, B three, C four और डी वन, और इसीलिए ऑप्शन ए होगा इस सातवें प्रश्न का सही उत्तर। तो यह हो गया हमारा सातवां प्रश्न। देखिए नेक्स्ट है हमारा आठवां प्रश्न, जिसमें फिर से सही मिलान करना है, जहां एक ओर तो खनिज है <clears throat> लेकिन दूसरी ओर है वे चट्टान जिनसे इन खनिजों की प्राप्ति होती है। तो पहला खनिज है कोयला। आप सभी जानते हैं कि कोयला जो है उसकी प्राप्ति होती है गोंडवाना चट्टान से। दूसरा खनिज है लौह अयस्क, तो लौह अयस्क की प्राप्ति किस चट्टान से होती है? तो धारवाड़ चट्टान से। फिर है चूना पत्थर, चूना पत्थर की प्राप्ति होती है छत्तीसगढ़ में कड़प्पा चट्टानों से। और फिर है टिन, टिन की प्राप्ति होती है किससे? तो आर्कियन चट्टानों से। अब पेयरिंग करें तो क्या बन गया? देखिए ए टू, ए टू के बाद है बी फोर, बी फोर के बाद है सी थ्री और डी वन। तो देखिए पेयरिंग क्या हो गई? तो हो गई ए टू मतलब कोयला गोंडवाना, फिर बी फोर मतलब लौह अयस्क धारवाड़, सी थ्री मतलब चूना पत्थर कड़प्पा और डी वन मतलब टिन आर्कियन। अब ऑप्शंस को देखिए तो सभी ऑप्शन में ए टू है। ए टू के बाद हमें क्या देखना है? तो बी फोर, तो देखिए ऑप्शन बी में ही दिया है बी फोर। फिर आगे मिलान करिए तो देखिए सी थ्री है क्या? तो जी हाँ बिल्कुल है। फिर देखिए डी वन है क्या? तो हाँ बिल्कुल है। मतलब ऑप्शन बी जो है A two, B four, C three और डी वन, यह सही ऑप्शन होने वाला है हमारे आठवें प्रश्न के लिए। तो यहां पर खत्म होता है हमारा आठवां प्रश्न और हम चलते हैं अपने नौवें प्रश्न की ओर। नौवें प्रश्न में दिया है गैलेना छत्तीसगढ़ के किस जिले में पाया जाता है? तो देखिए सबसे पहले गैलेना से किसकी प्राप्ति होती है? तो गैलेना से सीसा या लेड की प्राप्ति होती है। अब छत्तीसगढ़ के बस्तर संभाग में यह एक जिला है, क्या नाम है? तो नाम है दंतेवाड़ा। और इस दंतेवाड़ा जिला में दो भंडारण हैं किसके? इस गैलेना के। कौन कौन से हैं? तो एक है झिरका और दूसरा है बिजाम। क्या क्या है? तो झिरका और बिजाम। तो वापस आते हैं प्रश्न पे, हमने क्या देखा, यह जो गैलेना है यह छत्तीसगढ़ के किस जिले से मिलता है? तो मिलता है दंतेवाड़ा जिले से। जगह का नाम क्या क्या बताया था? तो झिरका और बिजाम। दंतेवाड़ा को देखिए कहां पर दिया है, तो ऑप्शन डी में दिया है, और इसीलिए ऑप्शन डी दंतेवाड़ा यह होने वाला है आपके नौवें प्रश्न का सही उत्तर। इसके बाद हम चलते हैं अपने इस वीडियो के अंतिम प्रश्न की ओर, जो कि है दसवां प्रश्न। दसवां प्रश्न है, देखिए वर्ष 2018-19 के लिए छत्तीसगढ़ के कुल खनिज राजस्व में गौण खनिजों का हिस्सा कितना था? देखिए छत्तीसगढ़ के कुल खनिज राजस्व में चौरानवे प्रतिशत हिस्सा जो था यह था मुख्य खनिजों के लिए, जैसे कोयला हो गया, लौह अयस्क हो गया, और बचा हुआ छह प्रतिशत जो हिस्सा था वह किसका था? तो गौण खनिजों का। तो देखिए हमने क्या समझा, वर्ष 2018-19 में छत्तीसगढ़ का जो कुल खनिज राजस्व था उसमें चौरानवे प्रतिशत हिस्सा किसका? मुख्य खनिजों का, और 6 प्रतिशत हिस्सा किसका? तो गौण खनिजों का। हमें पूछा है कि गौण खनिजों का हिस्सा कितना था, तो हमने क्या देखा, 6% था, और 6% किसमें दिया है? तो ऑप्शन बी में दिया है, और इसीलिए ऑप्शन बी जो है यह हमारे दसवें प्रश्न का होने वाला है सही उत्तर। तो यह थे 10 कुछ अच्छे और कंसेप्चुअल प्रश्न छत्तीसगढ़ के खनिज सेक्शन में से। तो मैं आशा करता हूं मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए कंपटीशन Community के YouTube चैनल को Subscribe कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।